दोस्तों, मैं शमशेर स्वागत करता हूं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल gyanjaruratinsaanki में। डेली करंट अफेयर में आज हम जानते हैं दोस्तों 15 मिनट में 30 क्वेश्चंस के बारे में। ये 30 प्रश्न कई दिनों के प्रश्नों को सम्मिलित करके बनाया गया है। ये 30 प्रश्न ऐसे हैं जो कि 100% परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। आप लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और इस 30 प्रश्न में से आप कितना हल कर पाते हैं ये ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज के प्रश्न। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज के आपका पहला प्रश्न। आपका पहला प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने अपनी पहली घरेलू निर्मित पनडुब्बी हाइकून का अनावरण किया? तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको सही जवाब पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब क्या है। इसका सही जवाब है ताइवान। ताइवान ने पहली घरेलू निर्मित पनडुब्बी हाइकून का अनावरण किया। आपका दूसरा प्रश्न है, हाल ही में इंडिया स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव में किस राज्य को 10 पुरस्कार मिले हैं? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो ऐसे ही क्वेश्चन का कंटेंट अगर आपको बेहतर लग रहा हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं आप। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है उत्तर प्रदेश। हाल ही में इंडिया स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव में उत्तर प्रदेश को 10 पुरस्कार मिले। आपका तीसरा प्रश्न है, हाल ही में कौन सा देश लगातार छठे महीने उभरते बाजारों में शीर्ष पर रहा है? ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट दोस्तों, हर तरीके के एग्जाम में पूछा जा सकता है कि लगातार 6 महीने तक कौन सा देश उभरता हुआ सितारा था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है भारत। भारत लगातार छठे महीने तक बाजारों में शीर्ष पर रहा है। आपका चौथा प्रश्न है, हाल ही में टाटा एडवांस सिस्टम के चेयरमैन कौन बने? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो दोस्तों, अगर आपको क्वेश्चन का कंटेंट बेहतर लग रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता सकते हैं। और अगर आपको किसी और तरीके के क्वेश्चंस की ज़रूरत है तो उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं कि हाँ सर, मुझे इस तरीके के क्वेश्चन चाहिए, मैं आपको उस तरीके का वीडियो 100% बनाऊंगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है बनमाली अग्रवाल। बनमाली अग्रवाल टाटा एडवांस सिस्टम के चेयरमैन बने हैं। आपका पांचवा प्रश्न है, हाल ही में देश के पहले फोटोग्राफी संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो अगर आप में से किसी भी दोस्तों को इसका सही जवाब पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब। तो आपका सही जवाब है मसूरी। देश के पहले फोटोग्राफी संग्रहालय का उद्घाटन मसूरी में हुआ है।
आपका छठा प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक पेंशन योजना शुरू की है? बहुत ही बेहतर क्वेश्चन है दोस्तों। तो दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है छत्तीसगढ़। छत्तीसगढ़ सरकार ने मुख्यमंत्री निर्माण श्रमिक पेंशन योजना शुरू की है, जो कि बहुत ही नेक कार्य है दोस्तों। और आपको पता भी होगा कि अभी हाल ही में दिल्ली में ये पुराने पेंशन को लेके बहुत ही हो हल्ला हो रहा है दोस्तों। पुराने कर्मचारी अपने पेंशन को स्टार्ट करने के लिए वहाँ पे लाखों करोड़ों की तादाद में इकट्ठा थे दोस्तों। आपका सातवां प्रश्न है, हाल ही में किसे इंटेल इंडिया का अध्यक्ष घोषित किया गया? तो मेरे प्यारे दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है गोकुल सुब्रमण्यम, यानी कि गोकुल जी को इंटेल इंडिया का अध्यक्ष घोषित किया गया है। आपका आठवां प्रश्न है, हाल ही में भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन सी बनी है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, हर एक एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या प्रश्न है कि भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी, तो आइए जानते हैं दोस्तों, इसका नाम है TCS। हाँ दोस्तों, TCS company हाल ही में भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी बनी है। आपका नौवां प्रश्न है, हाल ही में SBI life insurance ने किसे नई CEO घोषित किया है? तो मेरे प्यारे दोस्तों अगर आपको इसका सही जवाब पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब। तो मेरे प्यारे दोस्तों आपका सही जवाब हो जाएगा अमित झिंगरन। अमित झिंगरन को SBI life insurance ने CEO घोषित किया है। आपका 10वां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पोषण पर पुस्तिका जारी की है? तो आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने पोषण पर पुस्तिका जारी की है। आपका 11वां प्रश्न है, हाल ही में कौन सा देश 2024 में अपने रक्षा खर्च को 70% तक बढ़ाएगा? आपको पता भी होगा दोस्तों कि हाल ही में कई देशों में युद्ध चल रहे हैं, तो उसमें पता चल जाता है कि कौन से देश की रक्षा बल कमज़ोर है, तो उन्हीं देशों में से किसी एक देश ने ये डिसाइड किया है। तो आइए जानते हैं दोस्तों कि इसका सही जवाब क्या है। तो आपका सही जवाब है रूस। रूस ने अपने रक्षा खर्च को 70% बढ़ाने का डिसीजन लिया है। आपका 12वां प्रश्न है, हाल ही में माइकल गैबन का निधन हुआ है, वे कौन थे? तो आइए जानते हैं दोस्तों कौन थे। तो आपका सही जवाब हो जाएगा अभिनेता। माइकल गैबन एक अभिनेता थे। आपका 13वां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पहाड़ी जिलों में AFSPA को 6 महीने के लिए बढ़ा दिया गया है? तो काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है मणिपुर, क्योंकि मणिपुर के हालात किस तरीके के हैं आपको भी पता है, बहुत सारे लोगों सबको लगभग पता है कि मणिपुर के हालात किस तरीके के। और दोस्तों मणिपुर में हिंसा अब भी जारी है, अब भी उसी तरीके के कांड हो रहे हैं, बलात्कार हो रहे हैं, रेप हो रहे हैं, बच्चों को मारा जा रहा है, ये सब चीज़ जारी हैं। अभी वहाँ की जनता का सब्र टूट गया था तो वहाँ पे उन्होंने बीजेपी ऑफिस को जला दिया था।
और ये अभी हाल ही की न्यूज़ है दोस्तों। और दुख की बात इसलिए है दोस्तों क्योंकि अभी हाल ही में वहाँ मणिपुर के मुख्यमंत्री और गृह मंत्री जी को साथ में दावत करते हुए देखा गया, जैसे कि लोगों की जान से किसी को कोई फिक्र ही नहीं है। चलिए भावनाओं को कंट्रोल करते हुए आगे बढ़ते हैं। आपका अगला प्रश्न है, हाल ही में नेशनल स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव में किसे सर्वश्रेष्ठ स्मार्ट सिटी का स्थान मिला है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है इंदौर। इंदौर को नेशनल स्मार्ट सिटी कॉन्क्लेव में सर्वश्रेष्ठ स्मार्ट सिटी का स्थान मिला है। किसको मिला है? इंदौर को। आपका 15वां प्रश्न है, हाल ही में विश्व हृदय दिवस कब मनाया गया? तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको क्वेश्चन का कंटेंट बेहतर लग रहा हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। और अगर आपको किसी और तरीके के क्वेश्चंस की ज़रूरत है तो उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं। तो आइए जानते हैं दोस्तों इसका सही जवाब। जी हाँ, 29 सितंबर विश्व हृदय दिवस 29 सितंबर को मनाया गया। आपका 16वां प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय बुजुर्ग दिवस कब मनाया जाता है? ये भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट। मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है 1 अक्टूबर। 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय बुजुर्ग दिवस मनाया गया। आपका 17वां प्रश्न है, हाल ही में किस केंद्रीय मंत्रालय ने अमेजन फ्यूचर इंजीनियरिंग प्रोग्राम शुरू करने की घोषणा की है? अगर आप में से किसी को भी इसका सही जवाब पता है तो कमेंट करके जरूर बताएं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है जनजातीय कार्य मंत्रालय। जनजातीय कार्य मंत्रालय ने अमेजन फ्यूचर इंजीनियरिंग प्रोग्राम शुरू करने की घोषणा की है। आपका 18वां प्रश्न है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस कब मनाया गया? पूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है 2 अक्टूबर। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस 2 अक्टूबर को मनाया गया। 2 अक्टूबर को गांधी जयंती भी है और उसी दिन लाल बहादुर शास्त्री का भी जन्मदिन है, यानी कि बड़े लीडरों की जन्मदिन थी। आपका 19वां प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने राहत शिविरों में रहने वाले लोगों को एक मुफ्त वित्तीय सहायता प्रदान की है? तो अगर आपको इसका सही जवाब पता है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है मणिपुर। मणिपुर की सरकार ने राहत शिविर में रहने वाले लोगों को एक मुफ्त वित्तीय सहायता प्रदान की है। आपका 20वां प्रश्न है, हाल ही में किस देश ने सेफ पुरुष अंडर 19 चैंपियनशिप जीती है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको क्वेश्चन का कंटेंट बेहतर लग रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में एक छोटा सा कमेंट करके बता सकते हैं कि आपको किस तरीके के क्वेश्चंस की ज़रूरत है, ताकि उस तरीके की वीडियो मैं आपको प्रोवाइड करा सकूं। और ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को दोस्तों खुद से भी हल करिए ताकि आपको ये पता चल सके कि आप अपने आप से कितना मार्क्स ला सकते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है भारत। हाल ही में भारत ने शेफ पुरुष अंडर 19 चैंपियनशिप जीती है। एक बात तो माननी पड़ेगी दोस्तों कि भारत में प्रतिभा की किसी भी क्षेत्र में कमी नहीं है, चाहे वो किसी भी प्रकार का खेल हो, किसी भी क्षेत्र में प्रतिभा की कमी नहीं है, बस उसको एक बेहतर मंच मिलने की देरी है।
आपका 21वां प्रश्न है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी ने किस राज्य में रामागुंडम NTPC परियोजना का उद्घाटन किया है? वीडियो अगर बेहतर लग रही हो दोस्तों तो एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है तेलंगाना। प्रधानमंत्री मोदी ने तेलंगाना में रामागुंडम NTPC परियोजना का उद्घाटन किया है। आपका 22वां प्रश्न है, हाल ही में किसने 45 दिवसीय स्पॉट गैंग फंडिंग विधेयक पर हस्ताक्षर किए हैं? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो ऐसे बेहतर क्वेश्चन अगर आपको कंटेंट बेहतर लग रहा हो तो आप छोटा सा कमेंट करके हमें ये बता सकते हैं कि इस प्रकार के कंटेंट की ज़रूरत है। बाकी दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है जो बाइडेन। हाल ही में जो बाइडेन ने 45 दिवसीय स्पॉट गैंग फंडिंग विधेयक पर हस्ताक्षर किए हैं। आपका 23वां प्रश्न है, हाल ही में किसके द्वारा GST सहाय invoice financing loans platform launch किया जाएगा? ये सारे क्वेश्चन हर एक एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसलिए आप कभी भी ये मत सोचिएगा वीडियो को आधा छोड़ के चले जाएं कि यार ये इस एग्जाम के लिए नहीं है। हर एक एग्जाम के लिए करंट अफेयर के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होते हैं। तो आप में से किसी को भी इसका सही जवाब पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मेरे प्यारे दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है SIDBI। SIDBI के द्वारा GST सहाय invoice financing loans platform launch किया जाएगा। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मोहम्मद मोइज़ू ने किस देश के राष्ट्रपति का चुनाव जीता है? तो मेरे प्यारे दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। आपका सही जवाब है मालदीव। मोहम्मद मोइज़ू ने हाल ही में राष्ट्रपति का चुनाव कहाँ का जीता है? मालदीव का राष्ट्रपति का चुनाव जीता है। आपका 25वां प्रश्न है, हाल ही में टैप डोर मकड़ी का सबसे बड़ा जीवाश्म मैगोमोनोडोंटियम मैक्लुस्की किस देश में खोजा गया है? ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है दोस्तों, आपके एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो इस क्वेश्चन को ध्यान से याद करिएगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। आपका सही जवाब है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया ने ट्रैप डोर मकड़ी का सबसे बड़ा जीवाश्म मैगोमोनोडोंटियम मैक्लुस्की खोजा है। आपका 26वां प्रश्न है, हाल ही में RBI ने इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन को किस बैंक में हिस्सेदारी हासिल करने की मंजूरी दी है? बहुत ही बेहतर क्वेश्चन है दोस्तों और इम्पोर्टेंट भी है। तो आइए जानते हैं इसका सही जवाब। इसका सही जवाब है फेडरल बैंक। RBI ने इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन को फेडरल बैंक में हिस्सेदारी हासिल करने की मंजूरी दी है।
आपका 27वां प्रश्न है, हाल ही में नई दिल्ली आकांक्षी ब्लॉकों के लिए संकल्प सप्ताह किसने शुरू किया है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आपको इसका सही जवाब पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। आइए जानते हैं इसके बारे में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपका सही जवाब हो जाएगा नरेंद्र मोदी। नई दिल्ली आकांक्षी ब्लॉकों के लिए संकल्प सप्ताह नरेंद्र मोदी ने स्टार्ट किया। आपका नेक्स्ट प्रश्न है, हाल ही में भारत ने किसके साथ मिलकर संयुक्त क्षमता निर्माण पहल की शुरुआत की है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप में से किसी भी व्यक्ति को इसका सही जवाब पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब। आपका सही जवाब है संयुक्त राष्ट्र। हाल ही में भारत ने संयुक्त राष्ट्र के साथ मिलकर संयुक्त क्षमता निर्माण पहल की शुरुआत की है। आपका 29वां प्रश्न है, हाल ही में T20 cricket में सबसे तेज अर्धशतक का रिकॉर्ड किसने बनाया है? यह तो आप सभी को लिए बहुत ही ईजी प्रश्न है। वैसे आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों कि हाल ही में नेपाल की टीम ने कई रिकॉर्ड ध्वस्त किए हैं। एशिया कप में खेल रही नेपाल की टीम ने बहुत ही कम गेंदों में, सबसे कम गेंदों में अर्धशतक लगाया है, जिसने युवराज सिंह के रिकॉर्ड को भी तोड़ा है। और इसी में बड़े सारे रिकॉर्ड बने हैं। सबसे ज़्यादा हाईएस्ट T20 में रन बनाने वाली टीम, सबसे कम गेंदों में अर्धशतक लगाने वाला टीम का खिलाड़ी, सबसे कम गेंदों में शतक लगाने वाला टीम का खिलाड़ी, नेपाल की टीम ने ऐसे रिकॉर्ड ध्वस्त किए हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आइए जानते हैं इसका सही जवाब, यानी कि उस खिलाड़ी का क्या नाम है जिसने सबसे कम गेंदों में अर्धशतक लगाया है। तो आपका सही जवाब है जी हाँ, दीपेंद्र सिंह एरी। दीपेंद्र सिंह एरी ने सबसे तेज 9 गेंदों में अर्धशतक लगाया है। इससे पहले 2007 T20 world cup में युवराज सिंह ने सबसे कम 12 गेंदों में अर्धशतक लगाया था। आपका 30वां और लास्ट प्रश्न है, हाल ही में ऑनलाइन गेमिंग और कैसीनो पर कितने प्रतिशत GST लगाया गया है? आज के समय में दोस्तों हर एक चीज़ पे GST लग रही है, चाहे वो कोई भी चीज़ हो, चाहे खाने पीने वाला चीज़ हो या फिर गेमिंग हो, हर एक चीज़, दूध, दही, चावल, आटा, गेहूँ, हर एक चीज़ पे GST लगा है। पर दोस्तों आइए जानते हैं इसका सही जवाब। आपका सही जवाब हो जाएगा 28%। ऑनलाइन गेमिंग और कैसीनो पर 28% GST लगी है। वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों एक लाइक कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बाकी अपने दोस्त, भाई, रिलेटिव के साथ वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में और भी अच्छी जानकारी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।